अगर आप creative बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं सबसे पहले आपको आइस्क्रीम से थोड़ा छोटा और 24 cm का लंबा कागस का एक टुकड़ा लेना होगा फिर दोनों तरफ 1 cm का gap लगाए और फिर इसे gap से मिला कर काट ले और इसी तरह हर लाइन को आइस्क्रीम स्टीक से भरने के बाद इसमें एक टीशू पेपर डोल लगाए इस इसे को अच्छी तरह से आप देख ले क्यूंकि यहां आइस्क्रीम की स्टीक को बहुत अच्छी तरह से लगानी होगी इसका निचला हिसा बना ले और अब बचे हुए दो स्टीक को नीचे से जोड़ दे इतने सुंदर क्राफ्ट के लिए एक लाइक तो बनती है और अगर आप मेरी तरह क्रियेटिव बनना चाहते हैं और नेक्स्ट क्राफ्ट के लिए वीडियो बाना चाहते हैं तो हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दे